Hello everyone, welcome to the channel EngineersPro। और आज की क्लास में हम लोग करेंगे chapter 3 दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म, exercise 3.6 Question नंबर 1 का fifth and sixth question. Question 1 में टोटल 8 क्वेश्चन है, तो Question नंबर 4 तक ऑलरेडी हम लोगों ने कर लिया है और इस वीडियो में हम लोग Question नंबर 5 एंड 6 को डील करेंगे। तो Question 5 को देखते हैं। Question 5 देखिए क्या सिंपल सा क्वेश्चन है, बट आप लोग घबरा रहे हैं। देखिए पहला ही क्वेश्चन क्या है, हम लोग बस सिंप्लीफाई करना है, आपको कुछ नहीं करना है। Simple step by step follow कर लीजिए, आप इजीली इसको सॉल्व कर पाएंगे। इक्वल्स टू 5, ये पहला क्वेश्चन है। अब आप इक्वेशन को देखिए और सोचिए इसको क्या कर सकते हैं। पहले तो हम लोग इसको स्टैंडर्ड रैखिक समीकरण युग्म है a x plus b x plus c के फॉर्म में लाने की कोशिश करेंगे। यहाँ देखिए एल सी एम के फॉर्म में है, इसको हम लोग अलग-अलग कर लेंगे। तो इसको क्या लिख सकते हैं, seven x by x y कर दीजिए, ये टर्म अलग हो गया, minus two y by x y, इसको लिख सकते हैं, और इक्वल्स टू 5। अब देखिए क्या हो जाएगा, एक्स एक्स कैंसिल, यहाँ वाई वाई कैंसिल, तो इक्वेशन क्या आ जाएगा, seven by x minus two by sorry seven by y आएगा। यहाँ एक्स टर्म कैंसिल हो गया तो seven by y minus two by two by x equals to five. और सिमिलरली सेकेंड इक्वेशन को भी करिए, तो सेकेंड इक्वेशन क्या है, eight x plus seven y divided by x y equals to fifteen. इसको भी अलग-अलग कर लेंगे तो आ जाएगा eight x divided by x y plus seven y divided by x y equals to fifteen. यहाँ क्या एक्स एक्स कट जाएगा और यहाँ वाई वाई कट जाएगा, तो आएगा eight by x plus eight by y है, है ना, plus seven by x equals to fifteen. इसको थोड़ा सा मिनिमाइज कर लेता हूँ।
अब देखिए Question 1 में हम लोगों ने इस तरह का क्वेश्चन बनाया है ऑलरेडी, तो क्या आप एज्यूम कर लेना है, आपको खुद समझ में आ रहा होगा। एज्यूम कर लेना है let one by x equals to P और one by y equals to Q. तो फर्स्ट इक्वेशन क्या बन जाएगा, सेवन बाय वाई, तो seven Q minus two by x, तो two P equals to five. ये पहला इक्वेशन। सेकेंड इक्वेशन क्या आ जाएगा, एट वाई, तो एट बाय वाई है तो eight Q plus seven P equals to fifteen. ये सेकेंड इक्वेशन बन जाएगा। अब हम लोग इसको वज्र गुणन मेथड से करेंगे। तो वज्र गुणन मेथड के लिए पहले इसको हम लोग स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख लेते हैं। तो स्टैंडर्ड फॉर्म में पहला इक्वेशन को क्या लिखेंगे, minus two P plus seven Q minus five, five को इस साइड ले, ये बन इक्वल्स टू जीरो, ये इक्वेशन फर्स्ट। और seven P plus eight Q minus fifteen equals to zero, ये सेकेंड इक्वेशन। तो अब क्या करना है, वज्र गुणन मेथड से, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड से इसको सॉल्व करना है। तो मैंने पहले भी उसको याद रखने का तरीका बताया है। तो वज्र गुणन मेथड क्या है, जैसे x है, x का कोफिशिएंट क्या है a, तो a को उसके नीचे नहीं लिखना है, तो इसके नीचे आएगा b और c, मतलब बी सी आने वाला है इसके नीचे। और बताया था ट्वेल्व माइनस इक्कीस बताया है, तो बस आपको बस यही याद रखना है। इसके नीचे आएगा बी सी और ट्वेल्व माइनस इक्कीस, तो क्या आ जाएगा B one C two minus B two C one. याद है, याद आ रहा है, मैंने ऑलरेडी याद रखने का तरीका बताया है। और y के नीचे क्या आ जाएगा सी ए, क्योंकि इसका कोफिशिएंट b है तो b को हाइड रखना है। फिर सी ए ट्वेल्व माइनस इक्कीस, तो C one A two minus C two A one. और कांस्टेंट टर्म क्या है सी, तो इसके नीचे सी को नहीं लिखना है, ए एंड बी आएगा और ट्वेल्व माइनस इक्कीस, तो A one B two minus A two B one. ये सिंपल तरीका हो गया याद रखने का।
अब हम लोग इसमें डायरेक्ट वैल्यू पुट करेंगे तो यहाँ x की जगह क्या है p, तो अब लिखेंगे p और b1 c2, b1 क्या है y का कोफिशिएंट, तो यहाँ आ जाएगा q, तो seven into seven, b one c two, seven into minus fifteen, seven into minus fifteen, b one C two minus B two C one, B two क्या है एट और सी वन क्या है माइनस फाइव, तो एट और माइनस फाइव, और y के जगह क्या है q, c one, c one क्या है माइनस फाइव और ए टू क्या है सेवन, लिख दीजिए seven into minus five, C two A one minus C two A one, C two क्या है माइनस फिफ्टीन और ए वन क्या है माइनस टू, ये भी लिख दीजिए minus fifteen minus two equals to one divided by A one B two, A one क्या है माइनस टू, बी टू क्या है eight, minus two into eight minus A two B one, A two क्या है पी और बी वन क्या है, ए टू क्या है सेवन और बी टू भी है सेवन, तो माइनस सेवन इंटू सेवन। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, पी सत पंद्रह सत्ते कितना आ गया सात पच्चीस एक सौ पाँच माइनस एक सौ पाँच और माइनस माइनस प्लस आठ पच्चीस चालीस इक्वल्स टू क्यू माइनस पैंतीस, सात पच्चीस पैंतीस माइनस माइनस प्लस और माइनस तीस, पंद्रह दूना तीस, ठीक है, बाय वन बाय माइनस आठ दूना सोलह और माइनस सात सत्ते उनचास। यहाँ तक क्लियर है। ये क्या आ जाएगा पी बाय माइनस एक सौ पाँच प्लस फोर्टी, तो एक सौ पाँच में चालीस गया, कितना आएगा फाइव और six minus sixty five equals to Q by minus thirty five minus thirty, ये भी minus sixty five equals to one by ये क्या आ जाएगा, माइनस सोलह माइनस उनचास दोनों ऐड हो जाएगा, नौ छः पंद्रह चार एक पाँच एक छः माइनस सिक्सटी फाइव। अब देखिए सबके नीचे माइनस सिक्सटी फाइव आ गया। अब हम लोग क्या करेंगे, one by one constant term के इक्वल करेंगे, यही तो है वज्र गुणन मेथड। तो केस फर्स्ट क्या हो जाएगा, P by minus sixty five equals to one by minus sixty five. तो माइनस माइनस ये पूरा कैंसिल हो जाएगा, minus sixty five minus sixty five, P equals to आ जाएगा वन। सिमिलरली केस टू ये क्या आ जाएगा, Q by minus sixty five equals to one by minus sixty five, यहाँ ये भी ये भी कैंसिल हो जाएगा और क्यू इक्वल्स टू आ जाएगा वन। तो हम लोगों ने क्या एज्यूम किया है, पी आर क्यू का वैल्यू आ गया। तो हम लोगों पहला जो एज्यूम किए हैं P equals to one by X और ये आ गया one, Q equals to one by Y, ये भी आ गया वन। तो यहाँ x बराबर आ गया वन और y बराबर ऑल्सो वन। क्लियर है? आप किसी एक समीकरण में वैल्यू पुट करके भी इसको चेक कर सकते हैं। ठीक है, अब ये क्वेश्चन हो गया सॉल्व। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन सिक्स। ये भी सेम क्वेश्चन है, देखिए बस एक्स वाई को उस साइड कर दिया है, तो हम लोग इसको भी सिंप्लीफाई कर लेंगे। Six x plus three y equals to six x y. Clear है? अब क्या करेंगे हम लोग एक्स वाई को सिर्फ इस साइड ले आएंगे, तो three x plus three y, six x plus three y equals by x y equals to six. X y को बटे में ले आएंगे और इसको भी अलग अलग कर देंगे, तो six y by x y plus three y by x y equals to six. Same question बन गया, यहाँ वाई वाई कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बन जाएगा, six by y plus three by x equals to six. ये पहला इक्वेशन। और सेकेंड क्या आ जाएगा, इसको छोटा कर लीजिए, जो सेकेंड इक्वेशन बन जाएगा ये भी सेम बन जाएगा। देखिए two x plus four y equals to five x y. X y को सिर्फ इस साइड लाना है तो two x plus four y by x y equals to five, ये बन जाएगा two x by x y plus four y by x y equals to five. ये आ जाएगा two by y, x x cancel, यहाँ y y cancel, plus four by x equals to five. ये दोनों क्वेश्चन सेम है, आप लोग को मज़ा आ गया होगा। मज़ा आया तो चैनल को लाइक कर लें। अब हम लोग क्या करेंगे, एज्यूम कर लेंगे। क्या एज्यूम करना है, वन बाय एक्स, फिर लिखेंगे let one by x equals to p और one by y equals to q. तो पहला रैखिक समीकरण युग्म क्या बन जाएगा, ये वाला, ये बन जाएगा six Q, six Q plus three P equals to six. और सेकेंड इक्वेशन क्या बन जाएगा, two Q plus four P equals to five. इसको हम लोग क्या कर लेंगे, एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व कर लेंगे। मैंने पिछला क्वेश्चन जो है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से बताया ताकि आप लोग को रिवाइज हो जाए। अब एलिमिनेशन मेथड से हम लोग ने बताया है अपोजिट कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई कर देना है। तो यहाँ p का जो कोफिशिएंट है यहाँ फोर है, तो पहले इक्वेशन को फोर से मल्टीप्लाई किया और फर्स्ट इक्वेशन में p का कोफिशिएंट थ्री है तो सेकेंड इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई किया। ये मैंने ऑलरेडी पिछले कई क्वेश्चन में बताया है। तो अब ये क्या हो जाएगा, एलिमिनेशन मेथड से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो छः चौक चौबीस क्यू प्लस तीन चौक बारह पी इक्वल्स टू छः चौक चौबीस। और सेकेंड इक्वेशन क्या आएगा, तीन दूना छः क्यू प्लस चार तिया बारह पी इक्वल्स टू पाँच तिया पंद्रह। अब दोनों को माइनस कर लीजिए, ये कैंसल आ गया अट्ठारह, Q इक्वल्स टू चौदह में से पाँच गया नौ, ठीक है, चौबीस में से पंद्रह गया नौ आ गया। अब देखिए आपको Q का मान ज्ञात हो गया, Q equals to nine by eighteen, नौ दूना अट्ठारह, ये आ गया वन बाई टू। अब कोई एक इक्वेशन में क्या करिए, y का मान, Q का मान रखिए, P का मान आ जाएगा। तो हम लोग सेकेंड इक्वेशन में रख लेते हैं, तो सेकेंड इक्वेशन है two Q plus four P equals to five. अब यहाँ Q का मान रख दीजिए, two into one by two plus four P equals to five, दो दो कैंसल, क्या आ गया one plus four P equals to five, four P equals to five minus one, P equals to ये हो गया four divided by four equals to one. तो P आ गया वन और Q आ गया वन बाई टू। तो अब हम लोगों ने क्या एज्यूम किया है, Q आ गया वन बाई टू और P आ गया वन। तो सिंपली इससे हम लोग क्या करेंगे, देखिए x और y का मान निकाल लेंगे। तो one by one by x equals to one, x equals to also one, reciprocal कर लेंगे, ठीक है, या सिंपली मल्टीप्लाई कर दीजिए तब भी x का मान यहाँ उस साइड जाएगा तो x equals to one. Simply similarly one by y equals to one by two, तो y इक्वल्स टू टू, x बराबर आ गया वन, y बराबर आ गया टू। ये भी क्वेश्चन हो गया सॉल्व। तो कैसा लगा Solution कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। Thank you.